स्टडी ट्वेंटी फोर Udaipur में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम अल्पाधिकार बाजार का एक रूप कीमत नेतृत्व, Price Leadership, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। अल्पाधिकार बाजार का मतलब क्या होता है? जिसमें किसी वस्तु के जो विक्रेता हैं उनकी संख्या बहुत कम होती है, कुछ ही विक्रेता होते हैं, ठीक है, और उन विक्रेताओं में पारस्परिक निर्भरता पाई जाती है। तो जब उनमें पारस्परिक निर्भरता पाई जाती है तो ऐसी स्थिति में उनमें किसी प्रकार का कोई समझौता होता है, ठीक है। ये समझौता कौन सा हो सकता है? औपचारिक भी हो सकता है, अनौपचारिक भी हो सकता है, ठीक है। औपचारिक का मतलब क्या हो गया कि जब कुछ फर्में आपस में मिलकर कोई लिखित समझौता कर लेती हैं, ठीक है, और उस समझौते का अगर उल्लंघन किया जाता है तो उसके फलस्वरूप उनको कुछ दंड दिया जाता है, तो ऐसे समझौते को हम क्या कहते हैं? औपचारिक, ठीक है। और इसका जो अध्ययन है वो हम किसके द्वारा करते हैं? कपट संधाई अल्पाधिकार, ठीक है, जो कोलिसिव ओलिगोपोली है उसके द्वारा हम इसकी स्टडी करते हैं, ठीक है। जब आपस में कुछ फर्में, माना कि जैसे पांच फर्में हैं और उन्होंने आपस में अपना समझौता कर लिया, एग्रीमेंट कर लिया, और सारी फर्में उसी एग्रीमेंट के हिसाब से अपना काम करती हैं, ठीक है, तो उसको हम क्या कहते हैं? औपचारिक समझौता। लेकिन दूसरा होता है अनौपचारिक, ठीक है। अनौपचारिक में क्या होता है? बाजार में जो कुछ फर्में हैं वो किसी प्रकार का आपस में कोई समझौता नहीं करती हैं और अपने अपने उत्पादन को अधिकतम करने के लिए, अपने लाभ को अधिकतम करने के लिए सारी फर्में स्वतंत्र रूप से कार्य करती हैं, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं अनौपचारिक, ठीक है। लेकिन जब हम देखते हैं कि अल्पाधिकार की स्थिति है तो उनमें आपसी पारस्परिक पारस्परिक निर्भरता होती होती है, तो इसी स्थिति में अनौपचारिक समझौते के अंतर्गत भी उनकी एक दूसरे के ऊपर निर्भरता हो सकती है, मतलब बिना कोई समझौता किए, ठीक है, बिना आमने सामने कोई अगर वो विचार विमर्श नहीं करते हैं तो भी उनमें एक समझौता हो सकता है, ठीक है। और ऐसी स्थिति में हम देखते हैं कि उनकी कीमत और उत्पादन की जो नीति होती है वो सभी फर्मों की क्या होती है? समरूप होती है, ठीक है। जैसा कि हम देखते हैं कि जियो मोबाइल जब आया था तो उससे पहले सर्विस देने वाली जो कंपनियां थी जैसे वोडाफोन वोडाफोन थी, एयरटेल थी, आइडिया थी, बीएसएनएल थी, तो इनके जो प्लान थे, ठीक है, चाहे वो कॉल रेट के बारे में हो चाहे वो इंटरनेट पैक थे, ये सारे क्या थे, एक तरह से महंगे थे। लेकिन जैसे जियो आ गई उसके बाद में जियो का जो प्लान था उसी के अनुसार दूसरी जो भी सेवा देने वाली कंपनियां थी उनका प्लान भी लगभग उसी के आसपास हो गया है, ठीक है। इसका मतलब उनमें आपस में कोई लिखित समझौता नहीं हुआ था, लेकिन जियो के द्वारा जो कीमत और उत्पादन नीति का अनुसरण किया गया था, जो नीति बनाई गई थी, उसी का अनुसरण अन्य फर्मों ने कर लिया, ठीक है। तो इसी स्थिति में इसको हम क्या कहते हैं? अनौपचारिक समझौता कहते हैं, ठीक है। और इसका अध्ययन हम किसके माध्यम से करते हैं? कीमत नेतृत्व के माध्यम से।
अब कीमत नेतृत्व जो है वो तीन प्रकार का हो सकता है। पहला है प्रधान फर्म द्वारा कीमत नेतृत्व, दूसरा होता है स्थितिमान और तीसरा होता है आक्रामक या शोषणात्मक। तो सबसे पहले हम देखते हैं प्रधान फर्म द्वारा जो कीमत नेतृत्व किया जाता है वो क्या होता है, ठीक है। तो देखिए इसके अंतर्गत क्या होता है कि बाजार में एक उद्योग में जो कुछ फर्में होती हैं, ठीक है, और कुछ फर्मों के द्वारा जो भी उत्पादन किया जा रहा है तो उस कुल उत्पादन में एक बहुत बड़ा भाग जो है वो किसी एक फर्म या उत्पादक का होता है, ठीक है। तो जब बाजार में किसी वस्तु के उत्पादन का बहुत बड़ा भाग की जब हम बात करते हैं, ठीक है, कि माना कि जैसे इतना उत्पादन किया गया है, सौ क्विंटल है, उसमें से माना कि इतना भाग जो है, ठीक है, माना कि सिक्सटी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट हो सकता है, तो ये तो एक फर्म के पास ही है और बाकी का ये जो इतना पार्ट है, ठीक है, वो आठ दस फर्में और अन्य है वो इनके पास में। कहने का मतलब क्या है कि प्रधान फर्म द्वारा कीमत नेतृत्व का मतलब क्या हो गया कि बाजार के कुल उत्पादन में एक बहुत बड़ा भाग जो है वो एक फर्म के पास में होता है और अन्य फर्में जो होती हैं, छोटी-छोटी फर्में होती हैं, ठीक है, तो उनके पास में कम होता है। कहने का मतलब कि जो अन्य फर्में, छोटी-छोटी फर्में हैं, वो बाजार में अपना प्रभाव नहीं डाल सकती हैं, ठीक है, वो बाजार को अधिक प्रभावित नहीं कर सकती हैं। बाजार में जो अधिक प्रभाव होगा वो किसका होगा, जिसका कुल उत्पादन में ज्यादा भाग जिस फर्म का है वो बाजार को प्रभावित कर सकती हैं, लेकिन अन्य फर्में जो है वो बाजार को प्रभावित नहीं कर सकती हैं, छोटी हैं वो वस्तु की कीमत को भी प्रभावित नहीं कर सकती हैं, ठीक है। तो इस स्थिति में क्या होता है कि प्रधान फर्म जो ये हैं उनके द्वारा जो भी कीमत निर्धारित की जाती है उसी कीमत को ये अन्य छोटी-छोटी फर्में जो है वो अनुसरण करती हैं, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं प्रधान फर्म द्वारा कीमत नेतृत्व। दूसरा होता है स्थितिमान कीमत नेतृत्व, ठीक है, बैरोमेट्रिक Price Leadership. तो स्थितिमान के अंतर्गत क्या होता है कि इसके अंतर्गत कोई भी जैसे एक सबसे बड़ी फर्म हो सकती है जो बहुत पुरानी है या फिर उसको बहुत अनुभव है, तो इस स्थिति में वो क्या करती हैं, बाकी सारी छोटी-छोटी जो फर्में हैं उनको वो प्रोटेक्शन देती हैं, मतलब उनको संरक्षण देती है। मतलब जब वो वस्तु की कीमत को निर्धारित करती हैं तो वो क्या ध्यान रखती हैं, जो छोटी-छोटी फर्में हैं उस उन उनके द्वारा जो वस्तु उत्पादित की जा रही है, ठीक है, उनकी जो भी वस्तु की कीमत होती है तो उसी के अनुसार हो, मतलब ठीक है, उनको एक तरह से कोई नुकसान नहीं हो, मतलब उनको भी संरक्षण दिया जाता है, ठीक है, मतलब उनके हिसाब से भी वो बेस्ट होने चाहिए, ठीक है। जो छोटी-छोटी फर्में हैं उनका भी वो देखती हैं एक तरह से बड़ी फर्म की जो कीमत वो निर्धारित कर रही है वो छोटी फर्मों के भी अनुकूल हो, ठीक है। तो इस स्थिति में क्या होता है कि जो अनुभवी फर्म है, जो पुरानी फर्म है, ठीक है, या जिसको हम सबसे बड़ी फर्म कह सकते हैं, तो उसके द्वारा जो भी कीमत निर्धारित की जा रही है वो सभी फर्में जो छोटी फर्में हैं उनका भी ध्यान रखती हैं, ठीक है। तो इस स्थिति में क्या करते हैं कि जो अन्य छोटी-छोटी फर्में हैं वो बड़ी फर्म के द्वारा जो भी कीमत निर्धारित की जाती है उसका वो अनुसरण कर लेगी, ठीक है, क्योंकि बड़ी फर्म ने जो कीमत निर्धारित की है उसमें अन्य छोटी फर्मों का भी उसने ध्यान रखा है। लेकिन तीसरी स्थिति है जिसको हम कहते हैं शोषणात्मक या आक्रामक कीमत नीति, ठीक है। इसके अंतर्गत क्या होता है कि जो सबसे बड़ी फर्म होती है या जो प्रधान फर्म होती है वो एक तरह से कीमत निर्धारण करने में अन्य जो फर्में होती हैं उसको बाध्य कर देती है, मतलब उनके द्वारा जो कीमत निर्धारित की गई है उसी का वो अनुसरण कर रहे हैं, ठीक है। और कभी-कभी जैसे ये जो दूसरी फर्में हैं, ठीक है, उनको वो धमकी भी दे सकती है एक तरह से कि अन्य फर्में जो हैं उसके द्वारा जो कीमत निर्धारित की गई है अगर वो उसका अनुसरण नहीं करेगी तो इस स्थिति में क्या होगा कि बाजार में बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो जाएगा और कंपटीशन होने पर जो छोटी-छोटी फर्में हैं, ठीक है, उनको वो बाजार से बाहर कर देगी, ठीक है। तो इस प्रकार की वो धमकी देती हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, शोषणात्मक या आक्रामक कीमत नेतृत्व। अब देखिए कीमत नेतृत्व के अंतर्गत कीमत और उत्पादन का निर्धारण कैसे होता है, तो उसका जो अध्ययन है वो हम दो तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। पहला हम देखेंगे कि कम लागत के कारण कीमत नेतृत्व में उत्पादन और कीमत का निर्धारण कैसे होता है, ठीक है। मान लेते हैं हम कि बाजार में अगर दो फर्में हैं, ठीक है, तो उनमें जिस फर्म की लागत क्या है कम, तो जब ऐसी स्थिति होती है, ठीक है, तो कम लागत के कारण कीमत नेतृत्व में कीमत और उत्पादन का निर्धारण कैसे होगा उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं, मान्यता है कि बाजार में दो फर्में हैं, ठीक है, ए और बी फर्में हैं, और ए फर्म की जो उत्पादन लागत है वो बी फर्म की उत्पादन लागत से कम है, ठीक है। ए की उत्पादन लागत क्या है, कम है, किसकी तुलना में, बी की तुलना में। और तीसरी मान्यता हमने ले ली है कि दोनों फर्मों के द्वारा जो वस्तुएं बनाई जा रही है वो कैसी हैं, समरूप वस्तुएं। दोनों फर्मों द्वारा जो भी वस्तु बनाई जा रही है वो कैसी हैं, समरूप है, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि उपभोक्ता किसी एक फर्म के द्वारा उत्पादित वस्तु को अधिमान नहीं देगा, उसको पसंद नहीं करेगा, ठीक है, उसको प्रीफर नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि दोनों का उत्पादन क्या है, एक समान है, दोनों के द्वारा उत्पादित वस्तु समरूप है। और फिर दोनों फर्मों का बाजार में जो हिस्सा है वो क्या है, बराबर है, मतलब दोनों फर्मों का जो मांग वक्र है वो एक समान है, ठीक है। तो ये हमने मान्यताएं ले ली हैं, इन मान्यताओं को हम एक रेखा चित्र को लेके हम समझा सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि हम इस रेखा चित्र में देखते हैं, ठीक है, तो ये हमारा जो फर्म जो है उसका व्यक्तिगत मांग वक्र बना दिया हमने। फिर दूसरा जो ये है बाजार मांग वक्र है, ठीक है, दोनों फर्मों की वस्तुओं का जो मांग वक्र है ये बाजार मांग वक्र है, और ये हमारा है सीमांत आगम वक्र है, ठीक है, एमआर वक्र है। फिर ये हमारी सीमांत लागत है, ठीक है, ये बी फर्म की है, और ये जो सीमांत लागत वक्र है वो ए फर्म का है। ए फर्म का सीमांत लागत वक्र नीचे की तरफ है, क्यों? क्योंकि हमने क्या मान लिया, हमने एक मान्यता ली है कि ए फर्म की जो सीमांत ए फर्म की जो लागत है वो बी की तुलना में कम है, ठीक है, इसलिए बी का जो सीमांत लागत वक्र है वो नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो संतुलन के लिए क्या जरूरी होता है, संतुलन की एक शर्त होती है एम आर बराबर होना चाहिए किसके, एमसी के, ठीक है। और एमसी वक्र क्या होना चाहिए, बढ़ता हुआ। जो हम फर्म या उत्पादक का संतुलन पढ़ते हैं, ठीक है, उसमें मान्यता होती है हमारी एमआर और एमसी क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए लाभ अधिकतम के लिए। तो इस रेखा चित्र में अगर हम देखते हैं तो ए फर्म में हम देखते हैं तो एम आर वक्र ये रहा हमारा, ठीक है, और ये हमारा एम सी वक्र है, दोनों बराबर कहाँ पे हैं, इस जगह। तो ऐसी स्थिति में हम देखते हैं कि ए फर्म जो है वो अपनी वस्तु की कीमत कितनी निर्धारित करेगी, ओ से लेकर पी कीमत, ठीक है। देखिए ये हमारा है एम आर वक्र और ये हमने बनाया था सीमांत लागत वक्र ए फर्म का, ठीक है, दोनों बराबर इस जगह हैं। तो ऐसी स्थिति में हम देखते हैं कीमत का निर्धारण कितना हुआ, ओ से लेकर पी, और ओ एम उत्पादन मात्रा जो है वो ए द्वारा उत्पादित की जाती है, ठीक है, अधिकतम लाभ की स्थिति में। दूसरा बी का जो सीमांत लागत वक्र है वो ऊपर की तरफ है, ठीक है, यहाँ पे है। संतुलन कहाँ पे होगा, जहाँ पे एम आर वक्र और एम सी वक्र बराबर होते हैं, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में हम देखते हैं कि जो बी फर्म है, ठीक है, वो अपनी वस्तु की कीमत अगर ओ से लेकर एच तक निर्धारित करती हैं और उत्पादन कितना करती हैं, ओ से लेकर एन तक, तो ऐसी स्थिति में उसका लाभ अधिकतम होता है, ठीक है। क्योंकि देखिए ए फर्म की लागत क्या है, कम है, इसलिए ए फर्म की जो कीमत है वो भी क्या होगी, कम, और बी फर्म की लागत ज़्यादा है तो ऐसी स्थिति में उसके द्वारा निर्धारित कीमत क्या होती है, अधिक होगी, ठीक है, तभी उसका जो लाभ है वो अधिकतम हो सकता है। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है कि दोनों के द्वारा जो उत्पादित वस्तुएं हैं वो कैसी हैं, समरूप हैं, ठीक है। हमने क्या मान्यता ली कि दोनों के द्वारा उत्पादित वस्तुएं कैसी हैं, समरूप हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया कि वस्तु की जो कीमत है वो अलग-अलग नहीं हो सकती है, ठीक है, दोनों की कीमत भी क्या होनी चाहिए, समान, ठीक है। तो इसका मतलब जो ए फर्म है, ठीक है, जिसकी उत्पादन लागत क्या है, कम है, वो एक तरह से क्या हो जाएगी, कीमत नेता हो जाएगी, ठीक है। ए फर्म जो है वो कीमत नेता हो जाएगी और जो बी फर्म है वो क्या हो जाएगी, उस कीमत का अनुसरण करने वाली फर्म हो जाएगी, ठीक है। बी एक तरह से क्या हो जाएगी, ए की फॉलोवर हम कह सकते हैं, ठीक है, ए की अनुकर्ता या अनुसरणकर्ता कि ए के द्वारा जो भी कीमत निर्धारित की गई है ओ से लेकर पी, इस कीमत पर ही बी जो है वो मात्रा बेचना पसंद करेगी, ठीक है। और दोनों का जो हमने मांग की बात की थी, ठीक है, उत्पादित मांग की, तो मात्रा कितनी होगी दोनों के अंदर उत्पादित, ओ से लेकर एम की जाएगी, ठीक है। तो ओ से लेकर एम उत्पादन और कीमत कितनी है, ओ से लेकर पी। तो ऐसी स्थिति में हम देखते हैं कि ए फर्म का जो लाभ है वो तो यहाँ पे अधिकतम हो जाएगा, ठीक है, जब कीमत ओ पी और उत्पादन की मात्रा कितनी हो, ओ से लेकर एम, तब ए फर्म का जो लाभ है वो अधिकतम हो जाएगा। लेकिन बी फर्म के द्वारा भी उत्पादन की मात्रा कितनी उत्पादित की जाएगी, ओ से लेकर एम, और कीमत कितनी होगी, ओ से लेकर पी, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में हम देखते हैं कि बी फर्म का जो लाभ है वो यहाँ पे अधिकतम नहीं हो सकता है, ठीक है। बी फर्म का जो लाभ है वो अधिकतम कहाँ पे होता है, जब कीमत कितनी होती है, ओ से लेकर एच।
तो इस स्थिति में हम देखते हैं कि ए फर्म जो है वो क्या है, कीमत नेता कहलाएगी, ठीक है, और बी फर्म क्या है, अनुकर्ता है। इसलिए ए फर्म का जो लाभ है वो यहाँ पे अधिकतम होगा और बी फर्म का जो लाभ है वो अधिकतम नहीं हो सकता है, ठीक है। लेकिन कीमत कितनी होगी बी फर्म के उत्पादन की, ओ से लेकर पी, और वो भी कितना, कितना उत्पादन करेगी, ओ से लेकर एम। अब देखिए इस रेखा चित्र के हिसाब से हमको एक बात ध्यान रखनी है कि जो भी कीमत निर्धारित हुई जैसे ओ से लेकर पी, ठीक है, लेकिन बी फर्म की जो कीमत है अधिकतम लाभ की स्थिति में वो कितनी है, ओ से लेकर एच तक है, ठीक है। अब जो बी फर्म है वो ए के द्वारा निर्धारित कीमत ओ पी का अनुसरण करती है, ठीक है। तो ओ पी कीमत से अगर जो बी फर्म की लागत है अगर वो ओ पी से ज़्यादा है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, ओ पी कीमत जो निर्धारित हुई है उसकी तुलना अगर हम बी फर्म की लागत से करें और बी फर्म की जो लागत है, ठीक है, ये जो हम औसत लागत की बात कर रहे हैं, अगर इस ओ पी कीमत से ज़्यादा है, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में जो बी फर्म है उसको हानि होगी, ठीक है, और बी फर्म क्या करेगी, उद्योग छोड़ के चली जाएगी, ठीक है, और उद्योग छोड़ के चली जाएगी तो क्या होगा, जो फर्म ए है उसका एकाधिकार स्थापित हो जाएगा। क्लियर हो गया। और दूसरी चीज यहाँ पे, यहाँ पे हमने क्या मान्यता ले ली थी कि वस्तुएं क्या हैं, समरूप है, एक जैसी हैं, लेकिन वस्तुएं अगर विभेदीकृत हैं, उनमें थोड़ा बहुत अंतर पाया जाता है, तो वस्तु की जो कीमतें हैं वो भी क्या होगी, अलग अलग होगी, ठीक है। जो उपभोक्ता हैं वो वस्तु की जो क्वालिटी है वो उसमें अंतर है, तो उसके आधार पर वो कीमत जो है वो थोड़ी थोड़ी अलग हो सकती है। दूसरी स्थिति हमारी है प्रधान फर्म द्वारा कीमत नेतृत्व, ठीक है। दूसरी मान्यता हम ले रहे हैं कि जब बाजार में केवल एक फर्म प्रधान फर्म है, ठीक है, और बाकी दूसरी फर्में जो है उसका अनुसरण करने वाली हैं, उसकी फॉलोवर है, छोटी-छोटी फर्में हैं, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में कीमत और उत्पादन का निर्धारण कैसे होगा, ठीक है। तो प्रधान फर्म किसे कहते हैं, हम पढ़ चुके हैं। प्रधान फर्म क्या होती है, ऐसी फर्म जिसका किसी बाजार में उसके द्वारा जो भी वस्तु उत्पादित की जा रही है उसका एक बड़े भाग पर उसका नियंत्रण होता है, या बड़े भाग की जो पूर्ति है उस फर्म के द्वारा की जाती है, और बाकी जो भाग है वो अन्य जो लघु फर्में हैं, छोटी-छोटी फर्में हैं, उनके द्वारा की जाती हैं, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं, प्रधान फर्म कहते हैं। अब देखिए जब हम प्रधान फर्म में कीमत नेतृत्व में उत्पादन और कीमत निर्धारण का अध्ययन करते हैं तो यहाँ पर हम क्या मान लेते हैं कि जो सबसे बड़ी फर्म है, प्रधान फर्म है, उसको वस्तु की बाजार मांग संबंधी पूरी जानकारी है। मतलब छोटी-छोटी फर्में जो हैं उनका जो सीमांत लागत वक्र है उनके द्वारा वस्तुओं की कितनी पूर्ति की जाएगी विभिन्न कीमतों पर, वो अनुमान लगा सकती हैं। कौन, प्रधान फर्म, ठीक है। प्रधान फर्म छोटी फर्मों द्वारा विभिन्न कीमतों पर किसी वस्तु की कितनी मात्रा बेची जाएगी उसका वो सही सही अनुमान लगा सकती हैं। कौन, प्रधान फर्म, ठीक है, ऐसा हमने मान लिया है। और अगर वो मांग का अनुमान लगा सकती है, इसका मतलब छोटी फर्मों का जो मांग वक्र है उसको ज्ञात कर सकती हैं प्रधान फर्म, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे मान्यताएं ले ली हैं। इस आधार पर अगर हम इस रेखा चित्र में देखते हैं तो इस रेखा चित्र में ये जो एस एम वक्र हैं, ठीक है, वो एक तरह से क्या है, जो छोटी फर्में हैं, लघु फर्में हैं, उनका पूर्ति वक्र है, ठीक है, जबकि डी डी क्या है, बाजार का मांग वक्र है। अब इस स्थिति में हम देखते हैं कि जो आर बिंदु है ये, ठीक है, यहाँ पर मांग और पूर्ति दोनों क्या है, बराबर है, ठीक है। ऐसी स्थिति में वस्तु की जो कीमत है वो कितनी है, ओ से लेकर पी वन तक। तो जब कीमत ओ से लेकर पी वन तक होती है तो लघु फर्म जो है वो पूर्ति कितना करती है, वस्तु की कितनी मात्रा बेचना चाहती है, पी वन से लेकर आर मात्रा बेचती हैं, इतनी पूर्ति करती हैं। और ऐसी स्थिति में जो प्रधान फर्म है, ठीक है, उसकी वस्तु की मांग कितनी होगी, शून्य होगी। क्लियर हो गया कि जो एस एम हमारा वक्र है वो जो छोटी फर्में हैं उनका पूर्ति वक्र है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जब कीमत इससे थोड़ी नीचे, माना कि कितनी निर्धारित होती है, ओ से लेकर पी कीमत, अगर ये कीमत निर्धारित होती है तो ऐसी स्थिति में लघु फर्में जो हैं वो कितनी पूर्ति करती हैं, पी से लेकर बी मात्रा, ठीक है, पी से लेकर बी मात्रा जो है उसकी पूर्ति कौन करती है, लघु फर्में, ठीक है। और बाकी का जो भाग है बी से लेकर एस तक का, इसकी जो पूर्ति है वो कौन करती है, प्रधान फर्म के द्वारा की जाती है, ठीक है। तो बी से लेकर एस तक की जो पूर्ति की जा रही है, ठीक है, उसको हमने इस रेखा चित्र में पी से लेकर एच तक की मात्रा के, ठीक है, ये जो पी से लेकर एच तक की मात्रा है वो बी से लेकर एस वाली मात्रा के बराबर है, ठीक है। मतलब बी एस जो मात्रा है वो पी से लेकर एच के बराबर है। मतलब ये हमने जो रेखा चित्र बना रखा दूसरा किसके लिए बनाया हमने, केवल ये प्रधान फर्म के लिए बनाया है, ठीक है। और ये जो है वो कुल के लिए हैं दोनों, मतलब प्रधान फर्म भी हैं और जितनी भी लघु फर्में हैं उन सब के बारे में है, ठीक है। अब देखिए कि माना कि हम कीमत ले लेते हैं अगर ओ से लेकर पी टू, ठीक है, अगर कीमत कितनी होती है ओ से लेकर पी टू होती है, तो ऐसी स्थिति में जो सारी लघु फर्में हैं, छोटी फर्में हैं, उनके द्वारा कितनी पूर्ति की जाती है, पी टू से लेकर सी मात्रा की, जबकि जो प्रधान फर्म है, ठीक है, उसके द्वारा कितनी पूर्ति की जाती है, सी से लेकर टी पूर्ति की जाती है। तो सी से लेकर टी जो पूर्ति की जा रही है, ठीक है, उसको हमने इधर प्रदर्शित कर दिया है इस वाले में, ठीक है, प्रधान फर्म में पी टू से लेकर जेड तक, ठीक है, ये हमने प्रदर्शित कर दिया है, ठीक है। और ये पी टू से लेकर जेड जो किसके बराबर है, P two Z is equal to, ठीक है, ये हमारे इस डायग्राम का पी टू जेड किसके इक्वल है, इस डायग्राम में जो हमारा सी टी है, ठीक है, जो प्रधान फर्म के द्वारा पूर्ति की जा रही है वो कितनी की जा रही है, सी से लेकर टी, और उसको हमने इधर प्रदर्शित कर दिया है पी टू से लेकर जेड तक।
और जब वस्तु की जो कीमत है वो कितनी होती है, पी थ्री होती है, ठीक है। और पी थ्री कीमत, ओ पी थ्री कीमत अगर होती है तो ऐसी स्थिति में लघु फर्मों के द्वारा जो वस्तु की पूर्ति की जा रही है वो कितनी है, शून्य है, ठीक है। और जो प्रधान फर्म है, ठीक है, उसके द्वारा कितनी पूर्ति की जा रही है, समस्त पूर्ति जो है वो प्रधान फर्म के द्वारा ही की जाती है, ठीक है। पी टू से पी थ्री से लेकर यू तक ये जो पूरा है वो पूरी पूर्ति कौन करता है, प्रधान फर्म के द्वारा ही की जाती है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि विभिन्न कीमतों पर बाजार मांग जो है, ठीक है, ये हमारी बाजार मांग थी, डी डी वक्र है, ठीक है, तथा लघु फर्म का जो ये हमारा सीमांत पूर्ति वक्र है, ठीक है, ये जो पूर्ति वक्र, सॉरी ये पूर्ति वक्र है हमारा, ठीक है, लघु फर्मों का, और ये बाजार का जो मांग वक्र था, ठीक है, लघु फर्मों के द्वारा और जो प्रधान फर्म के द्वारा उत्पादित की जा रही वस्तुओं का, तो इन वक्रों के आधार पर और इन विभिन्न कीमतों के आधार पर हमने क्या किया, जो प्रधान फर्म है, ठीक है, उसके मांग वक्र का हमने अनुमान लगा लिया है, ठीक है। और साथ में अगर हम देखते हैं तो प्रधान फर्म का जो मांग वक्र है, ठीक है, वो कितना है, डी से लेकर एल, ठीक है। प्रधान फर्म एक तरह से क्या है यहाँ पे, कीमत नेता हम कह सकते हैं उसको। और प्रधान फर्म का इसी मांग वक्र के आधार पर हमने एम आर वक्र जो है उसका भी अनुमान लगा लिया है, ठीक है, जो प्रधान फर्म का सीमांत आय वक्र हम कह सकते हैं। और कीमत नेता जो है, अगर वस्तु की कीमत अगर ओ पी निर्धारित करती है, ठीक है, संतुलन की स्थिति की अगर हम बात करते हैं तो ये उसका सीमांत लागत वक्र है और संतुलन जो है वो इस ई बिंदु पर स्थापित होता है, ठीक है, जहाँ पर एम आर और एम सी क्या है, बराबर है। तो इसी स्थिति में प्रधान फर्म जो है वस्तु की कितनी मात्रा उत्पादित करती है, ओ से लेकर क्यू, और कीमत कितनी निर्धारित करती है, ओ से लेकर पी, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में उसका जो लाभ है वो अधिकतम हो जाता है, ठीक है। ओ पी कीमत और ओ क्यू मात्रा उत्पादित करके जो प्रधान फर्म है, कीमत नेतृत्व फर्में हैं, वो अपने लाभ को अधिकतम कर लेती हैं। अब देखिए प्रधान फर्म के द्वारा ये जो कीमत ओ पी निर्धारित हुई है, जो दूसरी लघु फर्में हैं, छोटी फर्में हैं, वो भी इसी कीमत का अनुसरण करेगी। मतलब दूसरी छोटी फर्में भी अपनी वस्तु की कीमत कितनी निर्धारित करेगी, ओ से लेकर पी, ठीक है। और सभी फर्में जो हैं वो मिलकर क्या करेगी, वस्तु की जो ये पी से लेकर बी मात्रा है, ठीक है, वो मार्केट में बेचेगी, ठीक है। जो लघु फर्में हैं वो कितनी बेचेगी, पी से लेकर बी तक हम कह सकते हैं। और सभी कुल बाजार में मांग कितनी, कुल पूर्ति कितनी जाएगी, मांग कितनी की जाएगी, पी से लेकर एस तक, ठीक है। समस्त फर्में कितना बेचेगी, पी से लेकर एस तक इतनी मात्रा, ठीक है, जिसमें से पी बी मात्रा कौन, लघु फर्म है, ठीक है। और ये जो बी एस मात्रा है, ठीक है, बी एस मात्रा, ठीक है, यहाँ जो इसमें पी एच के बराबर है, ठीक है, वो कौन बेचेगी, यहाँ पी एच के बराबर भी कह सकते हैं, यहाँ हम कह सकते हैं ओ क्यू के बराबर, ठीक है। इसको कौन बेचेगी, जो कीमत नेतृत्व फर्म है, ठीक है, जो कीमत नेता फर्म है वो इतनी मात्रा बेचेगी। क्लियर हो गया। और कीमत नेता का जो लाभ है, ठीक है, वो कब अधिकतम होगा? जब लघु फर्में इतनी मात्रा जो P से लेकर B मात्रा है उतनी ही बेचे, कंडीशन हो गई यहाँ पे, ठीक है, P से लेकर B मात्रा जो है इससे कम भी नहीं इससे ज्यादा भी नहीं, इतनी ही मात्रा में अगर लघु फर्मों के द्वारा पूर्ति की जाएगी तो जो कीमत नेता फर्म है उसका लाभ अधिकतम होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि ये भी इनके बीच में क्या हो गया है, समझौता हो गया है अप्रत्यक्ष रूप से, ठीक है। अब देखिए कि हम अगर कुछ कठिनाइयों की बात करते हैं तो कीमत नेतृत्व की स्थिति में कुछ कठिनाइयाँ भी हो सकती हैं। जैसे कि हम कहें कि जो कीमत नेता फर्म है, ठीक है, उसने अपने अनुयायी की जो भी फॉलोअर्स हैं, ठीक है, उसकी प्रतिक्रिया का अगर सही सही अनुमान नहीं लगाया है तो इस स्थिति में कीमत नेतृत्व जो है वो सफल नहीं हो सकता है। या फिर दूसरी हो सकती है कि जो प्रतिद्वंदी फर्म है, ठीक है, अगर वो गैर कीमत प्रतियोगिता Market में अपना लेती है, ठीक है, जिसका अनुमान कीमत नेता जो फर्म है वो अगर नहीं लगा सकती हैं, या फिर कीमत नेता द्वारा जो भी वस्तु की कीमत निर्धारित की गई है वो ऊंची कीमत, ऊंची मतलब जो छोटी फर्में हैं वो जितना सोचती हैं अगर उससे भी ज़्यादा वो निर्धारित कर देती हैं, ठीक है, तो इस स्थिति में जो प्रतिद्वंदी फर्में हैं वो विभिन्न प्रकार के तरीकों से अपने उत्पादन की मात्रा को बेचेगी और कीमत नेतृत्व जो है वो सफल नहीं हो पाएगा, ठीक है। जैसे विभिन्न तरीके कौन से हो सकते हैं कि जो छोटी छोटी फर्में हैं वो साख सुविधाएं उपलब्ध करा दें, मतलब कम ब्याज दर पर वस्तुएँ जो है किस्तों में भुगतान के लिए उपलब्ध करा दें, या विभिन्न प्रकार की छूट प्रदान कर दे, या फिर बेचने के बाद में अपनी वस्तु को बेचने के बाद में जो ग्राहक है उनको निःशुल्क सेवाएं उपलब्ध कराते रहें। तो इस स्थिति में जो कीमत नेतृत्व वो सफल नहीं हो सकता है। Okay, thank you.